जय हिंद साथियों। साथियों, जैसा कि आप देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश के कुछ नए प्रोडक्ट को gi tag दिया गया है। एक बार मैंने एक सवाल पूछा था आप लोगों से कि उत्तर प्रदेश के किस जिले के सबसे ज़्यादा प्रोडक्ट को gi tag मिला है। यहाँ पे कुछ और अपडेट हुए हैं, एक बार देख लेते हैं कि हाल ही में उत्तर प्रदेश के किन और प्रोडक्ट को gi tag दिया गया है। तो सबसे पहले आप लोग देखेंगे कि बनारस की ठंडाई को भी अब gi tag मिल गया है, अर्थात दूध में मेवे, बीज और मसालों का पौष्टिक मिश्रण मिलाकर जो बनाया गया पेय पदार्थ था उसको भी अब gi tag दिया गया, अर्थात बनारस की ठंडाई। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं, इसके लिए आपने मैं, मैंने इमेज दी हुई है ताकि आप लोग देख पाएं। तो बनारस में मिलने वाली जो लस्सी है, जो ठंडाई है, उसको भी अब gi tag दे दिया गया है। बनारस के तबला जो है, बनारस में तबला बनाने का जो काम होता है उसको gi tag. हालांकि इससे पहले जो ढोलक थी हमारे उत्तर प्रदेश में अमरोहा की, क्योंकि ढोलक अमरोहा में सबसे ज़्यादा बनती है, तो अमरोहा की ढोलक को gi tag ऑलरेडी मिल चुका है, है ना। अमरोहा की ढोलक को gi tag ऑलरेडी मिल चुका है। अब बनारस के तबला को भी gi tag मिल गया है। आगे देखेंगे आप यहीं पर और क्या है, बनारस की सहनाई, अर्थात तबला के साथ साथ छोटा के सोचा होगा कि भाई इसकी बहन रह जा रही है, इसको भी gi tag दे देते हैं। तो बनारस की सहनाई को भी अब gi tag मिल चुका है। आप लोग जानेंगे बिस्मिल्लाह खान साहब शहनाई के बहुत बड़े वादक थे, उनके पिताजी भी शहनाई बजाते थे, तो बनारस की शहनाई को भी gi tag मिल गया। बनारस की लाल भरवा मिर्च, जो लाल भरवा मिर्च है जिसका अचार बनाया जाता है मसाले मिला के बढ़िया से, तो ये चौथा प्रोडक्ट भी बनारस का ही है जिसे gi tag दिया गया है। इससे पहले बनारस का एक रामनगर भंटा जो बैगन था उसको gi tag मिला था, है ना। तो आप देखेंगे आगे बनारस के लाल पेड़े को भी अब gi tag दे दिया गया है। लाल पेड़ा जो बनारस में ही मिलता है आप लोगों को, इसको भी gi tag दे दिया गया है। इसके साथ साथ अगर बात करें बुंदेलखंड कठिया गेहूं को, है ना, इसमें पांच ये प्रोडक्ट है आपका जिसमें बुंदेलखंड कठिया गेहूं को भी, जो कि बुंदेलखंड में उत्पादित किए जाते हैं, इन गेहूं को भी अब gi tag मिल चुका है। तो एक बार फिर से रिपीट करा देता हूं, हमारे उत्तर प्रदेश में भाई साहब, है ना, हमारे उत्तर प्रदेश में भाई साहब बनारस की ठंडाई को gi tag, बनारस के तबला को gi tag, इसके साथ बनारस की सहनाई को gi tag, बनारस की लाल भरवा मिर्च, चार प्रोडक्ट हो गए। पांचवा प्रोडक्ट है आपका बनारस की लाल पेड़ा, है ना, लाल पेड़ा हो गया ना, नहीं हुआ, भरवा मिर्च, उसके बाद बनारस का लाल पेड़ा को gi tag और बुंदेलखंड में उत्पादित होने वाले कठिया गेहूं को gi tag.
आपको बता देता हूं, पांच नए प्रोडक्ट बनारस के हैं जिनको gi tag मिला है। उससे पहले पंद्रह से अधिक प्रोडक्ट ऐसे थे बनारस के जिनको gi tag मिल चुका था। और बुंदेलखंड के कठिया गेहूं को भी अब बनारस, बुंदेलखंड के कठिया गेहूं को भी अब gi tag दिया जा चुका है। तो ये कुछ विशेष चीजें हैं जो आपको एग्जाम की दृष्टि से याद रखनी है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपको एक बार फिर से इनको रिपीट करके एक बार देख लीजिएगा, क्योंकि परीक्षा में आने वाले यूपी कांस्टेबल या बीपीओ जूनियर असिस्टेंट की परीक्षा में यहाँ से सवाल बन सकता है कि उत्तर प्रदेश के इनमें से किस प्रोडक्ट को हाल ही में gi tag मिला है, क्योंकि लेटेस्ट पूछता है। कोई भी जी, gi tag जो होता है वो दस सालों के लिए दिया जाता है। तो दस साल जब किसी प्रोडक्ट को हो जाते हैं तो उसके बाद या तो उसे रिन्यू कर दिया जाता है या फिर उस प्रोडक्ट की उतनी साख नहीं बचती उस जगह से संबंधित, तो फिर उसको रिन्यू नहीं भी किया जाता है। तो आप लोग याद रखिएगा। वर्तमान में मैं आप लोगों से पूछूंगा कि किस राज्य के में के प्रोडक्ट को सबसे ज़्यादा gi tag है, ये आप कमेंट बॉक्स में सभी लोग लिख के बता देंगे कि किस राज्य के प्रोडक्ट को सबसे ज़्यादा gi tag अभी है वर्तमान में। तो thank you आप सभी को। जय हिंद, जय भारत, thank you.